हेलो स्टूडेंट्स, एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल यूएस CLASSES में। और ये जो हमारा वीडियो है वो क्लास नाइन्थ मैथ्स के स्टूडेंट्स के लिए है। एक्चुअली बहुत सारे नाइन्थ के स्टूडेंट्स का मेरे पास पर्सनली कॉल आ रहा था कि सर एक वीडियो जो है हमारी क्लास नाइन्थ के लिए भी आप बना दीजिए, क्योंकि घर पर अभी हम फ्री बैठे हुए हैं और जो कि अगर हम हमें टॉपिक अगर आया आपका वीडियो देखने को मिल जाएगा तो ऑन दैट बेसिस हम जो कुछ क्वेश्चन या जो एग्जाम्पल्स हैं वो हम घर पर बैठकर सॉल्व कर सकते हैं। तो जो आज का वीडियो मैंने बनाया वो क्लास नाइन्थ मैथ्स के स्टूडेंट्स के लिए बनाया है और आपका फर्स्ट चैप्टर है वो है आपका नंबर सिस्टम। और नंबर सिस्टम में जो आपका फर्स्ट टॉपिक है वो है रेशनल नंबर। तो यहाँ पर हम रेशनल नंबर्स के बारे में डिस्कस करेंगे और रेशनल नंबर के बारे में डिस्कस करने से पहले मैं आपको थोड़ा सा नंबर्स के बारे में भी बताना चाहूँगा कि अगर उन नंबर्स के बारे में आपको अगर जानकारी है, नॉलेज है, तो आपको रेशनल नंबर्स जो है बहुत ही आसानी से समझ में आ जाएंगे। तो इसको हम फॉलो, सबसे पहले हम बात करते हैं नेचुरल नंबर्स की, ठीक है ना। नेचुरल नंबर्स और ये जो नंबर्स मैं बताने जा रहा हूँ अभी, ये नंबर्स के बारे में आपने ऑलरेडी क्लास एट में पढ़ा हुआ होगा, but this is our first video और फर्स्ट लेक्चर। तो मैं इस लेक्चर और वीडियो में जो है वो आपको natural numbers, whole numbers, integers, इन सब के बारे में भी डिस्कस करूंगा, जिससे कि आपको अगर याद नहीं है इन सारी चीज़ों के बारे में तो फिर आप इसको रिवाइज कर सकते हैं। तो first of all we have to discuss about the natural number. Okay, सबसे पहले हम जो है वो नेचुरल नंबर्स के बारे में डिस्कस करते हैं कि what are natural numbers. Okay, natural numbers को हम जो है वो काउंटिंग नंबर्स भी बोलते हैं। नेचुरल नंबर्स और काउंटिंग नंबर्स। जहां पर बात काउंटिंग की आती है तो जब भी हम काउंट करना स्टार्ट करते हैं तो आप लोगों को याद होगा शायद काउंटिंग हमेशा हम फर्स्ट, अ, वन से ही स्टार्ट करते हैं। अगर हम कहते हैं कि कुछ यहाँ पर पर्सन्स खड़े हुए हैं, काउंट करके जरा बताइए कि कितने पर्सन्स हैं, तो आपको माइंड में ऑटोमेटिकली इसी तरह से आता है कि one two three four five and so on, इस तरह से आप काउंट करना स्टार्ट करते हैं। तो यस, यही हमारे काउंटिंग नंबर है या फिर नेचुरल नंबर्स हैं। ओके, यहाँ पर one two three four five dash these are, यहाँ पर देखा होगा आपने, मैंने यहाँ पर करली ब्रैकेट्स में इसको क्लोज कर दिया। नो डाउट आप करली ब्रैकेट्स में क्लोज करते हैं या नहीं करते हैं, ये ब्रैकेट्स का भी अपनी एक हिस्ट्री है। हम आपको बता दें कि थ्री ब्रैकेट्स हम जनरली यूज करते हैं। इस तरह से आपके स्मॉल ब्रैकेट होता है, इस तरह से इसके बाद आपका लार्जर ब्रैकेट होता है और आपका ये करली ब्रैकेट होता है। तो इनके हिस्ट्री के बारे में मैं अभी नहीं बता रहा हूँ आपको कि ये कैसे यूज किए जाते हैं, बट मैं आपको बताऊँगा कभी भी आपको अगर नेचुरल नंबर्स का कॉम्बिनेशन लिखना हो तो इस तरह से करली ब्रैकेट्स में क्लोज करके ही लिखते हैं, आपको स्मॉलर या ये लार्जर ब्रैकेट यूज नहीं करना होता है। और नेचुरल नंबर्स का जो नोटेशन होता है वो नो डाउट आपका N, N for natural numbers, तो इसको हम एन से रिप्रेजेंट करते हैं। तो सबसे पहले हम बात, ये हमारे हो गए नेचुरल नंबर्स। उसके बाद सेकेंडली हम डिस्कशन करते हैं आपका whole numbers. Whole numbers, whole numbers को हम डब्ल्यू से रिप्रेजेंट करते हैं, डब्ल्यू का मीन्स होल हो जाएगा। और होल नंबर्स जो नेचुरल नंबर्स हमारे आते हैं इसमें अगर हम जीरो को इंक्लूड और कर देते हैं, तो नाउ जीरो को अगर इंक्लूड और कर देते हैं तो अब ये हमारा जो ग्रुप बन के तैयार होता है ये होल नंबर्स का ग्रुप बोलते हैं। ये हमारे क्या हो जाएंगे यहाँ पर होल नंबर्स हो जाएंगे। ओके, नंबर थर्ड आता है आपका इंटीजर्स।
इसको आप ध्यान रखिएगा, ये सिर्फ आपको लर्न करने हैं, ठीक है ना। अब इसकी ब-, बहुत ज़्यादा मैं हिस्ट्री में नहीं जा रहा हूँ कि ये क्या है या कैसे बने या इसके पीछे की लॉजिक और थिंकिंग क्या थी, कैसे जनरेट किए गए। तो इस लेक्चर में या अभी क्लास नाइन्थ के स्टूडेंट्स हैं तो मुझे नहीं लगता कि अभी इसके बारे में बहुत ज़्यादा आपको जानने की ज़रूरत है। बस ये नंबर्स की कैटेगरी जो है वो आपको पता होनी चाहिए। तो मैं वही यहाँ पर नंबर्स लिख रहा हूँ सारे के सारे, और इन नंबर्स को जो है वो आपको याद करना है। जब मैं होल नंबर्स की बात करता हूं तो आपको पता होना चाहिए कि 0 1 2 3 4 5 ये होल नंबर्स होते हैं। जब मैं नेचुरल नंबर्स आपके लिए बोलूँगा तो आपको पता होना चाहिए कि 1 2 3 4 5 ये हमारे नेचुरल नंबर्स होते हैं। इससे ज़्यादा आपको जानने की ज़रूरत नहीं है क्लास नाइन्थ में। और इंटीजर्स की अगर मैं बात करता हूँ तो आपके होल नंबर्स तो इंटीजर्स में इंक्लूड हो ही जाते हैं, 1 2 3 4 एंड these. और निगेटिव जो नंबर्स होते हैं minus one, minus two, minus three and so on, ये नंबर्स भी आपके इंक्लूड हो जाते हैं। These all are, these all are integers. ये आपके क्या हो जाएंगे यहाँ पर, इंटीजर्स हो जाएंगे। इंटीजर्स में भी मैं आपको बता देता हूँ कि कैटेगरी है यहाँ पर कि positive integers, negative integers and non negative integers, इसको भी आप ध्यान रखते हैं। इंटीजर्स में भी आपकी थ्री कैटेगरी इंक्लूड होती हैं, पॉजिटिव इंटीजर्स वन, सेकंड आपकी निगेटिव इंटीजर्स और थर्ड क्या होती है आपकी नॉन निगेटिव इंटीजर्स। तो ये नॉन निगेटिव क्या है उसके बारे में मैं आपसे इसी लेक्चर में डिस्कस करूंगा आपसे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इंटीजर्स में कि what are positive integers, कि पॉजिटिव इंटीजर्स क्या होते हैं। ओके, तो सबसे पहले number one A positive integers. Positive integers में आपके जो नंबर्स होते हैं, हाँ इंटीजर्स को मैं बताना भूल गया आपका कि इंटीजर्स का जो नोटेशन होता है वो जेड से हम रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है ना। ये जेड क्या है, कई बुक्स में इसको आई से भी रिप्रेजेंट किया गया है, I for integers. आप कहेंगे सर आई से integers, I, I for integers होता है, ये समझ में आता है कि इसको कैपिटल I से रिप्रेजेंट करते हैं, बट अगर मैं बात करूं कि यहाँ पर जेड से क्यों इसको रिप्रेजेंट किया गया, तो इसके बारे में मैं बता दे रहा हूँ। जेड मीन्स होता है आपका जहलिन, और ये आपका जर्मन वर्ड है आपका, ये जर्मन वर्ड है आपका, और इसका मतलब होता है to count. Okay, so that's why इसको हम जो है वो जेड से रिप्रेजेंट करते हैं। यहाँ पर इस, इसका जेड का मैंने आपको मीनिंग बता दिया। कई बुक्स में आई भी लिखा हुआ, कई बुक्स में जेड भी लिखा हुआ है, तो आप ध्यान कर सकते हैं। बट इन जनरल हम लोग जो है इसको वो जेड से रिप्रेजेंट करते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। पॉजिटिव इंटीजर्स नो डाउट आपका 1 2 3 4 ये आपके यहाँ पर पॉजिटिव इंटीजर्स हैं और ये पॉजिटिव इंटीजर्स हैं, और इन नंबर्स को हम नेचुरल नंबर से भी जानते हैं। तो इन अदर वर्ड्स हम कह सकते हैं कि नेचुरल नंबर्स को अगर हम पॉजिटिव इंटीजर्स बोलेंगे तो ये सही रहेगा, नहीं डेफिनेटली सही होगा। आप नेचुरल नंबर्स इसको कॉल कर सकते हैं या फिर पॉजिटिव इंटीजर्स वर्ड भी यूज कर सकते हैं, इसको भी आप ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। सेकेंड आपका आता है यहाँ पर नेगेटिव इंटीजर्स। निगेटिव इंटीजर्स में आपके निगेटिव नंबर्स इंक्लूड हो जाते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे आपका माइनस फोर है, माइनस थ्री है, माइनस टू है, minus one, these all are negative integers. अभी मैंने इसके नोटेशंस नहीं लिखे हुए, नोटेशंस अगर आपको लिखने हो तो Z plus is the notation for positive integers and Z minus is the notation for negative integers. एक थर्ड कैटेगरी हमारी और आती है इसमें। अगर आप इन नंबर्स को नोट करना चाहते हैं तो वीडियो को पॉज करके आप सभी लोग इन नंबर्स को नोट कर लीजिए, क्योंकि आगे क्लास नाइन्थ में भी हम आपको बता दें थ्रू आउट मैथ्स ये सारे नंबर्स का यूज होता रहता है। और कई बार क्या करते हैं स्टूडेंट्स पूरा चैप्टर पढ़ लेते हैं अच्छे से और उनको पूछते हैं कि what are natural numbers, what are integers, तो उसके बारे में नहीं पता होता। Rational नंबर्स के बारे में, Rational नंबर की डेफिनेशन तो उन्हें बड़े अच्छे से याद होती है, बट अगर मैं कई बार क्लासरूम में पूछ दूँ, पूछ देता हूँ कि अरे बताइए चलिए स्टूडेंट्स इंटीजर्स क्या होते हैं, इंटीजर्स कौन कौन से होते हैं, तो वो शायद वो नहीं बता पाते हैं। तो मुझे लगता है कि शायद थोड़ा सा इनकम्प्लीट नॉलेज होगी आप लोगों के पास। तो Rational नंबर्स को स्टार्ट करने से पहले इन नंबर्स के बारे में आप अच्छे से जान लीजिए, जिससे कि आपका जब Rational नंबर्स के बारे में स्टडी करेंगे तो वो है बड़ी आसानी से आपको जो है वो समझ में आ जाए। ओके, यहाँ पर नंबर थर्ड कैटेगरी होती है आपकी नॉन नेगेटिव इंटीजर्स, ठीक है ना। नॉन नेगेटिव अभी आप देख रहे होंगे इन दोनों ही कैटेगरी में हम लोगों ने जो है वो जीरो इंक्लूड नहीं किया हुआ है। ओके, जीरो नंबर हमारा कहीं ना कहीं छोटा है। तो जीरो किस ग्रुप में इंक्लूड होता है तो मैं आपको बता देता हूँ कि जीरो को हमेशा पॉजिटिव जो नंबर्स होते हैं यहाँ पर ऑब्वियसली वो इंटीजर्स हैं, इस ग्रुप में हमेशा ऐड करते हैं। ओके, निगेटिव नंबर ग्रुप के साथ कभी भी जीरो को इंक्लूड नहीं किया जाता है। फॉर एग्जांपल्स अगर मैं बात करूं सपोज that कि आपका ये zero minus one minus two minus three dot dot dash, ये किस तरह के नंबर्स का ग्रुप है। ऑब्वियसली इंटीजर्स तो हैं, बट ये इंटीजर्स किस तरह के, पॉजिटिव इंटीजर्स हैं, निगेटिव इंटीजर्स हैं, किस तरह के इंटीजर्स हैं, तो शायद हम इसको डिफाइन नहीं कर सकते हैं। हमेशा जीरो को जो है वो निगेटिव नंबर्स के साथ या निगेटिव इंटीजर्स के साथ नहीं रखा जाता है, इसको भी आप लोगों को ध्यान रखना है। लेकिन पॉजिटिव इंटीजर्स के साथ जैसे ही हम इसको जीरो को इंक्लूड करेंगे तो बट ऑब्वियस है कि अब हमारा जो ये ग्रुप है ये पॉजिटिव नंबर्स का ग्रुप नहीं है, क्योंकि अगर पॉजिटिव इंटीजर्स या पॉजिटिव नंबर्स का ग्रुप अगर हम इसको बोलते हैं तो इस, इस, इस रेफरेंस में जीरो भी आपका जो होता है वो पॉजिटिव हो जाता है। और हम जानते हैं zero is neither positive nor negative number, ठीक है ना। किसी ग्रुप में, किसी ग्रुप में नहीं, हमेशा ध्यान रखना जीरो को हमेशा पॉजिटिव नंबर्स के ग्रुप के साथ ऐड करते हैं और जैसे ही जीरो को पॉजिटिव नंबर्स के ग्रुप के साथ ऐड करेंगे वो हमारा जो ग्रुप है वो नॉन नेगेटिव नंबर्स का ग्रुप बन जाएगा। इसका आप लोगों को बहुत अच्छे से ध्यान रखना होगा। शायद ये आप लोगों के लिए क्लास नाइन्थ में जो है वो नई चीज़ है, तो इसको आप अच्छे से इस वीडियो को पॉज करके रिवाइंड करके अच्छे से समझें, अच्छे से देखें और जितनी भी वर्ड्स मैंने यूज किए हैं उसको ध्यान से आपको समझना होगा, तब आपको जो है वो इस चीज़ के बारे में अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पर जो हमारा नंबर्स का ग्रुप है ये नॉन नेगेटिव, क्योंकि यहाँ पर one two three four five को हमने इंटीजर्स वर्ड यूज किया हुआ है, तो ये हमारा नॉन नेगेटिव इंटीजर्स का ग्रुप है, इसको आपको ध्यान रखना है। और नॉन नेगेटिव इंटीजर्स के लिए जो हम सिंबल यूज करते हैं उसको ध्यान रखना है, जेड प्लस, प्लस जो हमारा वर्ड होगा वो नीचे की तरफ, ये नीचे हम इस तरह से, सॉरी मैं यहाँ पर लगा देता हूँ इसको जेड प्लस, ये हम यूज करते हैं, ठीक है ना। पॉजिटिव के लिए जो है वो प्लस ऊपर यूज किया जाता है और नॉन नेगेटिव के लिए जो है वो प्लस नीचे यूज किया जाता है। ध्यान रखिएगा नॉन पॉजिटिव कोई नंबर नहीं है, मैथ्स में नॉन पॉजिटिव कोई टर्म यूज नहीं किया जाता। आप कहेंगे सर हम इनको नॉन पॉजिटिव नहीं बोल सकते, कई स्टूडेंट्स मुझसे पूछते हैं कि सर अगर हम माइनस इंटीजर्स के साथ जीरो को ऐड कर दें और उसको हम नॉन पॉजिटिव बोल दें, कि ये नंबर्स जो हमारे हैं वो नॉन पॉजिटिव नहीं। तो मैं आपको बता देता हूँ मैथ्स में नॉन पॉजिटिव कोई टर्म नहीं है, इस तरह का कोई टर्म जो है वो यूज नहीं किया जाता है। इसको आप लोगों को जो है वो अच्छे से याद रखना। ये तो एक बात हमारी हुई यहाँ पर, ठीक है ना। <laughs> दूसरी बात मैं आप लोगों को बता देता हूँ, यहाँ पर जो डिस्कस कर रहा था, क्या भूल रहा हूँ, ओके चलिए सफिशियंट है ये आप लोगों के लिए, ठीक है ना। यहाँ पर ये सारी की सारी चीज़ें यहाँ पर आपका ये तैयार हो गया, इसको आप ध्यान रखिएगा, ये बात हो गई आपकी। उसके बाद <clears throat> नेक्स्ट आपका स्टार्ट होता है इंटीजर्स। चलिए ये हो गया आपका। अब बात करते हैं Rational number. Rational number से पहले भी मैं थोड़ी सी चीज़ें आपको और बताना चाहूँगा, कुछ नंबर्स हमारे रह गए हैं। ये तो आपकी डिवीजन हो गया सारे के सारे नंबर्स का, जो आप लोगों ने Rational नंबर्स हैं उनका डिवीजन हो गया ये। अच्छा, उसके अलावा मैं आपको बता दूं, इवन नंबर्स आप लोगों ने पढ़े होंगे, ऑड नंबर्स पढ़े होंगे, प्राइम नंबर्स पढ़े होंगे, कंपोजिट नंबर्स पढ़े होंगे। तो मुझे लगता है कि शायद आप बुक्स अगर देखेंगे क्लास एट्थ की तो उसमें ये सारी की सारी चीज़ें बता दी गई हैं, लेकिन मैं फास्टली इनके बारे में भी डिस्कस कर लेता हूँ। लेकिन अगर मैं बहुत ज़्यादा इसके बारे में डिस्कशन करूँगा तो ये लेक्चर है ना थोड़ा सा हमारा बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाएगा, तो और इस वीडियो को और इस लेक्चर को मैं बहुत ज़्यादा एक्सटेंड नहीं करना चाहता हूं, तो मैं जल्दी से आपको बता देता हूं। एक थोड़ा सा इवन नंबर्स में बच्चों को बड़ा कंफ्यूजन होता है, मैं आपको बता दें। इवन नंबर्स ये आप देख लीजिएगा, वो बच्चे हमेशा समझते हैं कि इवन नंबर्स की बात आती है numbers which are divisible by two, ठीक है ना, ये आप लोगों ने पढ़ा हुआ है, numbers which are divisible by two are called the, या multiples of two are called the even numbers. ये आप लोगों ने डेफिनेशन हमेशा पढ़ी हुई है, और हमेशा मल्टीपल्स से डिवीजन को ना आप लोग टू फोर सिक्स एट इस तरह से ही करते हैं। मैं आपको बता दूं डेफिनेटली ये आपके इवन नंबर्स हैं, बट शायद आप कुछ इसमें छोड़ रहे हैं। मैं आपको बता दूं जीरो ये भी आपका इवन नंबर है, माइनस टू ये भी इवन नंबर है, माइनस फोर ये भी इवन नंबर है, माइनस सिक्स ये निगेटिव नंबर्स होते हैं, ये भी टू के मल्टीपल्स होते हैं या टू से एग्जैक्टली डिवाइड होते हैं। अगर इन नंबर्स को हम टू से अगर डिवाइड करेंगे या, या आपसे कहेंगे टू की टेबल्स का अगर हम काउंट करते हैं तो ये नंबर्स भी हमारे इंक्लूड होते हैं। तो बच्चे जो हैं वो अक्सर ये भूल जाते हैं, उनको याद नहीं होता। या कई बार मैंने क्लासरूम में देखा, मुझे याद आ गया, मैं शायद यही याद कर रहा था कि minus two minus four minus six, वो कहते हैं कि सर हमारे तो इवन नंबर जो है वो टू फोर सिक्स एट है, उनको पता ही नहीं होता कि जीरो भी इवन नंबर है, माइनस टू भी इवन नंबर है, माइनस फोर भी इवन नंबर है, माइनस सिक्स भी इवन नंबर है, इसके बारे में वो नहीं जानते हैं। तो आप लोगों को स्पेशली मैं यहाँ पर बता दे रहा हूँ कि जब इवन नंबर्स आप बोलेंगे तो इवन नंबर्स में आपके नेगेटिव जो इंटीजर्स हैं वो भी इंक्लूड होते हैं। दैट मीन्स इवन नंबर्स जो है वो इंटीजर्स होते हैं आपके, ध्यान रखिएगा। हम नेचुरल नंबर से इवन नंबर्स को सेलेक्ट नहीं करते, हम इंटीजर से इवन नंबर्स को सेलेक्ट करते हैं, ध्यान रखिएगा। अगर हम टू फोर सिक्स एट बोल रहे हैं, ये सारे के सारे नेचुरल नंबर्स हैं, कई बच्चों को इसमें कंफ्यूजन रहता है। तो बेटा इसका आपको ध्यान रखना है कि जो आपके इंटीजर्स हैं, इंटीजर्स से हम सेलेक्ट करते हैं इवन नंबर्स, ठीक है ना, हम क्या है नेचुरल नंबर से सेलेक्ट नहीं करते हैं। तो अगर आपको नहीं पता है तो इसको भी आप ध्यान रखिए, पहली चीज। दूसरी बात, जो नंबर्स हमारे या फिर जो इंटीजर्स जो इवन नहीं होते हैं वो क्या होते हैं, ऑड होते हैं। फॉर एग्जाम्पल ऑड नंबर्स की या ऑड इंटीजर्स की, यहां पर नंबर्स के प्लेस पर आप इंटीजर्स भी लिख सकते हैं, नो डाउट इंटीजर्स भी आपके नंबर्स ही होते हैं, उसको भी आप ध्यान रखिएगा, लेकिन मैं इंटीजर्स की यहाँ पर बात कर रहा हूँ तो इंटीजर्स लिखेंगे, ज़्यादा परफेक्ट रहेगा आपके लिए। उसके बाद बात करते हैं ऑड इंटीजर्स। सिंपली मैं आपको रिकॉल करा दे रहा हूँ, ये क्लास एट से आपको डेफिनेशन पता होगी, मैं ज़्यादा इसको नहीं बता रहा हूँ, इसके बारे में डेफिनेशन नहीं लिखा रहा हूँ। तो ऑड इंटीजर्स क्या होते हैं? Numbers which are not even, यानी इंटीजर्स जो आपके इवन नहीं होते हैं वो आपके जो हैं वो ऑड इंटीजर्स हो जाते हैं, इसको भी आपको ध्यान रखना है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम बात करते हैं वन थ्री फाइव सेवन, शायद आपको ये रिकॉल हो गया होगा, याद आ गया होगा। इसी तरह से minus one, minus three, minus five, इसको भी आप याद रख सकते हैं, ये आपके क्या हो जाएंगे, ऑड इंटीजर्स हो जाते हैं। उसके अलावा जीरो, एक कंफ्यूजन रहता है हमेशा कि सर जीरो इवन नंबर क्यों है, इसके बारे में चलिए मैं थोड़ा सा जल्दी से बता देता हूँ। ये भी एक क्वेश्चन रहता है कि सर जीरो इवन नंबर क्यों है, वो ऑड नंबर क्यों नहीं है हमारा, इसको भी आपको ध्यान रखना है। तो सिंपली अगर हम इवन नंबर की डेफिनेशन की अगर हम बात करते हैं तो इवन नंबर्स की डेफिनेशन है कि अगर हम उस नंबर को, जो नंबर है आपका, उसको अगर हम टू से डिवाइड करते हैं तो वो रिमाइंडर जो है वो जीरो होना चाहिए। सिंपली हम आपको बता देते हैं, ठीक है ना। जैसे अगर टू को टू से डिवाइड करेंगे रिमाइंडर जीरो आएगा, फोर से डिवाइड करेंगे रिमाइंडर जीरो आएगा। तो अगर हम जीरो को अगर हम टू से डिवाइड करते हैं that mean zero upon two, इसको आप ऐसे याद रख सकते हैं। तो यहाँ पर जीरो होगा, यहाँ पर टू होगा, और टू जीरो जा जीरो, और फाइनली अगर हम सब्ट्रैक्ट करते हैं तब भी जीरो आ रहा है। तो इसको ये फॉलो करता है आपका। देखिए यहाँ पर रिमाइंडर क्या है आपका, जीरो है, और रिमाइंडर का जीरो है टू से डिवाइड करने के बाद, तो जो नंबर होगा हमारा वो क्या होगा, इवन नंबर होगा। सो that's why इसको हम इस तरह से समझ सकते हैं कि जीरो जो है हमारा इवन नंबर होगा। तो अगर वो जीरो इवन नंबर्स में इंक्लूड हो रहा है तो ऑब्वियसली वो ऑड नंबर जो है हमारा नहीं हो सकता, या फिर ऑड इंटीजर्स नहीं हो सकता, इसको भी आपको ध्यान रखना है। उसके बाद दो नंबर्स की कैटेगरी और बची हुई मैं जल्दी से बता देता हूं आपको, प्राइम नंबर और कंपोजिट नंबर। तो ध्यान रखना है कि जो इवन और ऑड नंबर्स होते हैं ये इंटीजर से सिलेक्ट करते हैं इसको हम, ठीक है ना। बट अगर हम इसी में प्राइम नंबर्स और कंपोजिट नंबर्स की बात करते हैं, प्राइम नंबर्स और कंपोजिट नंबर्स की जो कैटेगरी हमने डिवाइड की है वो नेचुरल नंबर से डिवाइड की है, या फिर हम ये भी कह सकते हैं कि प्राइम नंबर्स और कंपोजिट नंबर्स जो होते हैं ना वो सबसेट होते हैं नंबर्स के, यानी कि सबसेट का मतलब शायद आप लोगों को नहीं समझ में आया होगा कि यानी कि सबसेट इन द सेंस कि प्राइम नंबर और कंपोजिट नंबर अगर है तो वो नेचुरल नंबर्स जरूर होंगे, इसका आपको ध्यान रखना है, ठीक है ना। तो प्राइम नंबर्स के बारे में आप लोगों को डेफिनेशन अगर नहीं पता है तो मैं आपको बता दूं, आप लोगों ने शायद थोड़ा सा रिकॉल करा देता हूं, पढ़ा होगा कि जो नंबर वन और खुद से डिवाइड होते हैं वो नंबर्स प्राइम नंबर्स होते हैं। इस तरह से क्लास एट्थ में शायद आई थिंक पढ़ा होगा इसको, और अगर नहीं पढ़ा है तो मैं आपको बता देता हूं नंबर्स, इसको दूसरी डेफिनेशन भी आप याद कर सकते हैं, numbers which has exactly two factors, यानी नंबर्स जिनके केवल दो फैक्टर्स होते हैं वो प्राइम नंबर्स होते हैं। फॉर एग्जांपल्स अगर हम बात करते हैं, फैक्टर शायद आपको वर्ड पता होगा, अगर मैंने एक नंबर लिया यहाँ पर टू, और डेफिनेटली जो नंबर्स होते हैं ये ग्रेटर देन, चाहे प्राइम नंबर हो या कंपोजिट नंबर हो, ये हमेशा ग्रेटर देन वन होते हैं, वन से वन के बाद से ही स्टार्ट होते हैं। तो वन के बाद से मैंने एक नंबर लिया टू, तो यहाँ पर मैं बात करूँगा और फिर उसके बाद कंपोजिट नंबर भी मैं यहीं पर लिख दे रहा हूँ कि कोई भी कम नेचुरल नंबर अगर जो प्राइम नहीं होगा वो कंपोजिट होगा, इसको भी आप याद रख सकते हैं। Any natural number which are not prime is called composite numbers. तो टू की बात करता हूँ, टू के देखिए अगर मैं फैक्टर्स की बात करूँ तो सिर्फ एक वन फैक्टर होगा, वन तो हमेशा होगा हर किसी का, और एक टू होगा, इसके अलावा कोई दूसरा फैक्टर्स नहीं हो सकता। यानी कि इस नंबर्स के सिर्फ हमारे दो फैक्टर्स हैं, अगर दो ही फैक्टर्स हैं तो ये नंबर हमारा क्या हो जाएगा, प्राइम नंबर हो जाएगा। इसी तरह से अगर मैं थ्री की बात करता हूँ तो वन और थ्री केवल दो फैक्टर्स होंगे, प्राइम नंबर है। बट अगर मैं फोर की बात करता हूँ तो वन और फोर तो हो गई, डेफिनेटली एक नंबर जो है ये टू से भी डिवाइड हो जाता है। अगर कंपोजिट नंबर चेक करना है, बहुत ही सिंपल सा मैं आपको डेफिनेशन बता रहा हूँ कि जो नंबर है वो खुद से और वन से तो हो गई, इसके बाद सिर्फ आपको एक फैक्टर उसका और ढूंढना है। अगर एक और फैक्टर मिल जाता है, यानी दो के बाद अगर तीसरा फैक्टर अगर आपको मिल रहा है, तीन से ज़्यादा भी हो सकते हैं आपके, फोर फाइव सिक्स ये भी फैक्टर्स हो सकते हैं, बट अगर एक ज़्यादा अगर आपको फैक्टर मिल रहा है तो आप समझ जाइए वो कंपोजिट नंबर है। बहुत ज़्यादा आपको माथा पच्ची नहीं करनी उसमें कि उसके सारे के सारे फैक्टर्स निकाल रहे हैं उसके बाद हम कह रहे हैं कि सर देखिए ये कंपोजिट नंबर है, वो सब आपको नहीं करना है, सिर्फ एक ज़्यादा नंबर आपको चेक करना है, इसको आपको जो है वो ध्यान रखना है। इसी तरह से अगर मैं फाइव की बात करूँ, अब इसलिए वन और फाइव से ही होता है ये चेक, तो ये आपका जो है वो प्राइम नंबर्स हो जाएगा। इसी तरह सिक्स की अगर मैं बात करूँ तो वन और सिक्स के अलावा ये टू से भी हो जाता है, ऑब्वियसली थ्री से भी होता है यहाँ पर, लेकिन अगर एक ज़्यादा नंबर अगर आपको फैक्टर्स मिल रहा है उसका तो वो कंपोजिट नंबर हो जाएगा, ठीक है ना। तो मैंने जल्दी से ये सारा का सारा क्लास एट्थ का आपको रिवाइज करा दिया है, जिसमें आपको मैंने नंबर्स के बारे में बताया था। ये नंबर्स को आप एक बार अगर नहीं पता है तो इनको वीडियो को पॉज करके आप नोट कर सकते हैं, या फिर क्लास एट्थ की बुक दोबारा से उठाकर देख सकते हैं, वहाँ पर भी इन सब के बारे में दिया गया होगा। और थोड़ा सा मुझे पता है कि Rational नंबर्स जो है ना वो क्लास एट्थ में भी मुझे जहाँ तक ध्यान आ रहा है कि क्लास एट्थ की बुक एक बार मैं देख रहा था तो वहाँ पर भी Rational नंबर्स का इंट्रोडक्शन है या कुछ क्वेश्चन वगैरह शायद दे रखे थे यहाँ पर, और Rational नंबर्स की डेफिनेशन उसमें दी गई थी। तो यहाँ पर इस वीडियो में मैं अभी सिर्फ Rational नंबर की डेफिनेशन आपसे डिस्कस करता हूँ, और जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा उसमें हम प्रॉपर्टीज ऑफ Rational नंबर्स भी डिस्कस करेंगे आप लोगों से, और उसके बाद Rational नंबर्स पे किस तरह से क्वेश्चंस बनते हैं उसको भी हम डिस्कस करेंगे। इस वीडियो को मैंने पहले ही बोला है कि आपको मैं बहुत ज़्यादा एक्सटेंड नहीं करने वाला हूँ, बहुत ज़्यादा बढ़ाने नहीं वाला हूँ, क्योंकि होता है क्या कि ज़्यादा बड़ा वीडियो जब बन जाता है ना तो बच्चे उसको देखते देखते बोर हो जाते हैं। ये सिर्फ हमारा जो है इंट्रोडक्शन ऑफ नंबर्स भी कह सकते हैं आप, या इंट्रोडक्शन ऑफ Rational नंबर्स भी कह सकते हैं। Rational नंबर्स का इंट्रोडक्शन देने से पहले मुझे इन सारे नंबर्स के बारे में आपको एक बार रिकॉल कराना था, वो यहाँ पर मैंने जल्दी से आपको थोड़ा सा बता दिया, और जल्दी से हम अपनी Rational नंबर्स की डेफिनेशन पर आ जाते हैं। ओके, इन शॉर्ट जो है ना Rational नंबर की डेफिनेशन, कई बार क्या होता है, मैंने क्लास के जो एट्थ में, एट्थ के बच्चे जब क्लास नाइन्थ में आते हैं और क्लास एट्थ में उन्होंने Rational नंबर्स के बारे में पढ़ा हुआ होता है ना, तो जब मैं पूछता हूँ कि what is the definition of Rational number या what is the meaning of Rational number, तो वो जल्दी से ना Rational नंबर की डेफिनेशन को याद करने लगते हैं। कहते हैं कि सर मैंने याद की थी डेफिनेशन बट मैं भूल गया। अगर मैं बोलता हूँ कि अच्छा ये बताओ कि Rational नंबर है या नहीं है, तो वो शायद बता नहीं पाते हैं क्योंकि उन्होंने उसका मीनिंग नहीं समझा हुआ होता है। तो यहाँ पर जो Rational नंबर की डेफिनेशन पर जाने से पहले मैं आपको उसका Rational नंबर को कैसे आइडेंटिफाई करते हैं वो बता रहा हूँ, फिर ऑन that basis हम Rational नंबर की डेफिनेशन को भी यहाँ पर लिखेंगे। ओके, तो सबसे पहले मैं बात कर रहा हूँ सिंपल सा Rational नंबर के बारे में। अगर आपको पता करना है any number in the form of fraction, यानी कोई भी नंबर जो फ्रैक्शन की फॉर्म में है या फ्रैक्शन की फॉर्म में हो सकता है। It's called the rational number. बहुत ही सिंपल सी डेफिनेशन, इसके आगे मैं और कुछ नहीं बताऊंगा आपको। सपोज that मैं यहाँ पर एक नंबर लिख रहा हूँ टू अपॉन थ्री और मैं पूछता हूँ कि बताइए जरा यहाँ पर ये रेशनल नंबर है या नहीं है। तो मोस्ट इंपोर्टेंटली आपको कितनी चीज़ें याद रखनी वो आपको बता दूँ। ये फॉर्म जो है नंबर वन फ्रैक्शन की फॉर्म होनी चाहिए। तो यस, ये फ्रैक्शन की फॉर्म में है। फ्रैक्शन फॉर्म का मतलब होता है इन शॉर्ट आप इसको पी अपॉन क्यू की फॉर्म भी बोलते हैं, ठीक है ना। इसको ध्यान रखिएगा आपकी पी अपॉन क्यू जो आपने कई बुक्स में ये आपका ए अपॉन बी लिखा रहता है, ए अपॉन बी भी पढ़ सकते हैं, पी अपॉन क्यू पढ़ सकते हैं, सी अपॉन डी पढ़ सकते हैं, नो मैटर कि आप इसको क्या पढ़ रहे हैं, बट इन जनरल जो बुक्स में लिखा रहता है वो पी अपॉन क्यू या ए अपॉन बी लिखा रहता है। दूसरी चीज़ की कभी भी अगर आप जनरल फॉर्म बताते हैं, जैसे मैंने यहाँ पर बात की पी अपॉन क्यू, तो दूसरी चीज़ है आपको पी और क्यू को डिफाइन करना पड़ेगा। तो सेकंड थिंग इज दैट कि P and Q are integers, ये हमारे क्या होंगे, इंटीजर्स होंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट, ठीक है ना। यानी यहाँ पर जो न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर होगा वो इंटीजर्स होना चाहिए। And third condition is that दोनों ही होना चाहिए। और third condition is that Q is not equal to zero, जो आपका क्यू है वो जीरो नहीं होना चाहिए। सिर्फ आपको तीन चीज़ें आपको याद रखनी है। मैं फिर कह रहा हूँ आपसे कि रेशनल नंबर की डेफिनेशन आपको याद है या नहीं है, exact word to word no problem, but most important thing is that कि रेशनल नंबर्स को आप आइडेंटिफाई कर पा रहे हैं या नहीं कर पा रहे हैं, ये सबसे बड़ी चीज़ है। देखिए जैसे मैंने एक नंबर यहाँ पर लिखा हुआ है टू अपॉन थ्री, ठीक है ना। अच्छा, इसमें मैं अभी थर्ड पॉइंट की बात कर रहा हूँ कि आप लोगों को पता होगा कि कोई भी नंबर जिसका डिनोमिनेटर जीरो होता है उसकी वैल्यू नॉट डिफाइंड होती है, ठीक है ना। तो किसी भी नंबर्स का जो डिनोमिनेटर है वो जीरो नहीं लिखा, जीरो नहीं होना चाहिए। सो दैट्स वाई जो है यहाँ पर Q is not equal to zero होता है। कई बार क्लास में अगर, अगर टीचर आपसे पूछते हैं कि बच्चे याद कर लेते हैं, बट अगर टीचर पूछते हैं कि क्यू जीरो क्यों नहीं होना चाहिए, तो आपको, आप उसको एक्सप्लेन कर सकते हैं कि सर किसी भी फ्रैक्शन में अगर डिनोमिनेटर जीरो होगा तो उस फ्रैक्शन की जो वैल्यू होगी वो नॉट डिफाइंड हो जाएगी, उस नंबर की जो वैल्यू होगी वो नॉट डिफाइंड होगी मैथ्स में, ओके। तो इसको आप लोगों को याद रखना है, पहली चीज़ तो ये हुई, ठीक है ना। इसके बारे में ये क्यों होता है इसके बारे में मैं आगे के लेक्चर में आपसे डिस्कस करूंगा, मैं बता दूंगा, बट देखिएगा अभी सिर्फ आप इतना याद रखिएगा। दूसरी चीज़ मैं आपको बताऊं, ये तीन थ्री पॉइंट्स लिखे हुए हैं, अगर कोई भी एक पॉइंट इसमें वेरीफाई अगर नहीं हो रहा है तो वो नंबर हमारा जो है वो रेशनल नंबर नहीं होगा। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पर, जैसे मैंने लिखा है यहाँ पर टू अपॉन थ्री किया रेशनल नंबर, तो पहली चीज़ फ्रैक्शन में होना चाहिए है, फ्रैक्शन का मतलब P upon Q. Second thing P और क्यू इंटीजर्स होने चाहिए। आप देख सकते हैं कि न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर टू और थ्री दोनों ही इंटीजर्स हैं। इसीलिए मैं बोल रहा था कि रेशनल नंबर अगर आपको इंटीजर्स ही नहीं पता है क्या होता है तो फिर रेशनल नंबर को आप जस्टिफाई या आइडेंटिफाई नहीं कर सकते हैं, ओके। तो यहाँ पर ये टू और थ्री हम जानते हैं, अभी मैंने बताया था कि इंटीजर्स नंबर्स कौन कौन से नंबर्स होते हैं। On that basis we can say that these, these two numbers are integers, okay. And third thing is that Q is not equal to zero, यानी डिनोमिनेटर जीरो नहीं होना चाहिए, यानी यहाँ पर थ्री जो है वो भी जीरो नहीं है आपका। तो इसमें आप ध्यान रखिएगा कि तीनों कंडीशन या जो यहाँ पर लिखी हुई वो फॉलो हो रही है, so that's why this is a rational number. ये आपका क्या हो जाएगा यहाँ पर रेशनल नंबर हो जाएगा, इसको आप ध्यान कर सकते हैं। सेकंड थिंग, जैसे टू अपॉन थ्री जो है वो फोर अपॉन सिक्स के इक्वल भी होता है, ठीक है ना, टू अपॉन थ्री और फोर अपॉन सिक्स। तो ये दोनों वैल्यूज इक्वल हैं तो इसको आप कहेंगे कि सर हम टू अपॉन थ्री इसको बोलें या फोर अपॉन सिक्स बोलें। तो रेशनल नंबर में एक चीज़ आपको और देखनी है कि कभी भी अगर रेशनल नंबर लिखा होता है फोर अपॉन सिक्स लिखा हुआ है तो जब हम उसको सिंपलेस्ट फॉर्म में या स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखेंगे तो उसको कैंसिल करके ही हमें लिखना होता है तो इसका भी ध्यान रखिएगा। लेकिन अगर आपसे कोई जस्टिफाई आइडेंटिफाई करने के लिए बोलता है कि बताइए फोर अपॉन सिक्स जो है वो आपका रेशनल नंबर है या नहीं है तो मैं आपको बता देता हूँ। इन, इन दोनों चीज़ों में बच्चे ना बड़ा कंफ्यूज रहते हैं कि सर फोर अपॉन सिक्स और टू अपॉन थ्री। तो यहाँ पर मुझे अभी ध्यान आ गया, जल्दी से मैं बता देता हूँ कि अगर कोई आपसे पूछता है four upon six is a rational number और नॉट, तो आपको सिंप्लीफाई करने की जरूरत नहीं है। आप डायरेक्ट इन तीनों जो कंडीशंस मैंने बताई हैं इनको यहाँ पर जस्टिफाई करिए कि ये फॉलो कर रही है या नहीं कर रही हैं, और फॉलो करने के बाद तुरंत आप बता दीजिए रेशनल नंबर है या नहीं। फ्रैक्शन है, न्यूमरेटर डिनोमिनेटर इंटीजर्स है, है इंटीजर्स आपका जो डिनोमिनेटर है वो क्यू जीरो के इक्वल नहीं है, नहीं है यहाँ पर सिक्स लिखा हुआ, so that's why this is a आपका रेशनल नंबर, ये आपका रेशनल नंबर हो जाता है। तीसरी चीज़ आती है कि सर हमने कोई एक नंबर लिखा है यहाँ पर टू, ये आपका रेशनल नंबर होगा या नहीं होगा, क्योंकि टू तो आपका फ्रैक्शन की फॉर्म में नहीं है, तो कोई भी इंटीजर मैं आपको बता दूं वो हमेशा अपॉन वन लगा कर लिख सकते हैं, two equal to two upon one लिखा जा सकता है। और टू अपॉन वन जैसे ही हम लिखेंगे ये नंबर हमारा क्या हो जाएगा, वो फ्रैक्शन हो जाएगा। फ्रैक्शन होने के बाद फिर से हमें ये तीनों चीज़ें चेक करनी है, फ्रैक्शन है, नंबर टू इंटीजर्स है, न्यूमरेटर डिनोमिनेटर और Q is not equal to zero है, तो आप समझ जाइए यहाँ पर ये हमारा क्या है, two upon one rational number होगा। और two upon one rational number है तो ऑब्वियसली टू भी हमारा रेशनल नंबर होगा। तो that means कि जितने भी इंटीजर्स हैं वो सारे के सारे क्या होते हैं, रेशनल नंबर्स होते हैं। इसको आप लोगों को जो है वो ध्यान रखना है। तो ये तो रेशनल नंबर्स की बात होगी। अब बात आती है कि रेशनल नंबर की डेफिनेशन को हमें कैसे लर्न करना है या कैसे लिखना है यहाँ पर, ठीक है ना। तो रेशनल नंबर की जो डेफिनेशन है वो देखिए आप जरा, आपको याद करने की जरूरत नहीं, सिर्फ आपको समझना है। समझने के बाद आप आसानी से लिख सकते हैं। A number in the form of, जो बुक्स में आपकी लिखी रहती है वो डेफिनेशन, उसके बारे में बात कर रहा हूँ। A number in the form of P upon Q is called rational number. पहली चीज यहां पर आपको डिफाइन करना पड़ेगा where P and Q are integers, यही मैंने बताया था आपको सेकंड स्टेप, और थर्ड स्टेप था आपका and Q is not equal to zero, बस खत्म हो गया आपका। ये आपकी रेशनल नंबर की डेफिनेशन हो गई। मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आपको मीनिंग समझ में आ गया तो डेफिनेशन बहुत बड़ी चीज़ नहीं कि इसको आप याद नहीं कर सकते हैं। कई बार क्या होता है, टीचर जब स्टार्ट कराते हैं ना वो डेफिनेशन पहले लिखा देते हैं, क्या लिखा हुआ है इसका मतलब पता नहीं, उसके बाद उसको डिस्क्राइब करते हैं। मुझे लगता है कि थोड़ा सा अगर हम एग्जाम्पल दे दें यहाँ पर, उसको समझा दें कि क्या मीनिंग होता है, उसके बाद अगर डेफिनेशन को अगर हम लिखते हैं तो स्टूडेंट जो है ना वो जल्दी उसके साथ कनेक्ट कर लेते हैं, ठीक है ना। कई कई जगह ये इंप्लीमेंट होता है, कई जगह इंप्लीमेंट नहीं भी होता है, कई जगह हम डेफिनेशन के बाद एग्जाम्पल देते हैं और कई प्लेसेस पर हम एग्जाम्पल के बाद डेफिनेशन बनाते हैं। तो जहाँ पर जो सूट करता है वो आप बना सकते हैं, कोई ऐसा दिक्कत नहीं। मुझे लगा कि रेशनल नंबर को बताने से पहले डेफिनेशन को लिखने से पहले अगर मैं इसके एग्जांपल्स दे दूँ आपको और उसका मीनिंग बता दूँ तो ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। इसको इसको वीडियो को ख़त्म करने से पहले मैं थोड़ा सा जीरो के बारे में और बता देता हूँ कि जीरो आपका क्वेश्चन पूछा भी जाता है अलग से, is zero a rational number, क्या जीरो एक रेशनल नंबर है या फिर नहीं है। तो इसके लिए मैं आपको बता देता हूँ। फिर से हम बात करते हैं, क्या जीरो को हम जीरो अपॉन वन लिख सकते हैं? यस, लिख सकते हैं। और जीरो अपॉन वन जैसे ही हम लिखेंगे इसको, ठीक है ना, उसके बाद हम आइडेंटिटी जो अपनी डेफिनेशन है उस पर हम जाएंगे कि क्या डेफिनेशन थी हमारी। तो वो डेफिनेशन क्या है, ये फ्रैक्शन है, यस फ्रैक्शन है, डिनोमिनेटर जीरो नहीं है, नहीं है आपका, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों आपके इंटीजर्स हैं, यस ये भी इंटीजर्स ये भी इंटीजर्स है। सो जीरो अपॉन वन क्या हो जाएगा आपका, रेशनल नंबर हो जाएगा। और ये वैल्यू जीरो के इक्वल है तो जीरो भी आपका रेशनल नंबर होगा। लॉजिकली मैं आपको बता दे रहा हूँ, तो इसका आंसर होगा yes zero is a rational number, यानी जीरो आपका जो होता है वो रेशनल नंबर होता है। तो यहाँ पर मैंने सिर्फ रेशनल नंबर का इंट्रोडक्शन दिया था और रेशनल नंबर को डिफाइन करने से पहले मैंने थोड़े से नंबर्स के बारे में आपको बता दिया था। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो समझ में आया होगा अच्छे से, और अगर नहीं समझ में आया तो इस वीडियो को आसानी से घर पर बैठकर रिवाइंड करिए, देखिए, एक एक वर्ड सुनिए जो मैंने आपको बताया है, ठीक है ना। जब इन सारी चीज़ों के बारे में आप नंबर्स के बारे में जान जाएंगे तो मुझे लगता है कि जो आगे के जो हमारे चैप्टर्स हैं, टॉपिक्स हैं, जो नंबर सिस्टम से रिलेट करते हैं, वो आप बड़ी आसानी से समझ सकते हैं। और ये वीडियो अगर आपको समझ पसंद आया हो या समझ में आया हो तो प्लीज़ इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you.